दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक की तरफ से एक नया अपडेट आया है जहां पर आप अपने सभी Credit Card को UPI से लिंक कर सकते हैं। चलिए आज की इस वीडियो में जानते हैं ये सब कैसे पॉसिबल है और UPI से Credit Card लिंक करने के बाद आपको क्या बेनिफिट्स मिलेंगे। बेसिकली आरबीआई ने एनपीसीआई के साथ मिलकर rupay network को लॉन्च किया था। आप rupay network के किसी भी Credit Card को UPI से लिंक कर सकते हैं। अब UPI से Credit Card को लिंक करने का बेनिफिट क्या होता है? बेसिकली जब आप UPI से पेमेंट करते हैं तो आपके पैसे आपके बैंक अकाउंट से कटते हैं, लेकिन अगर आप अपने UPI को Credit Card से लिंक करेंगे तो वो पैसे आपके बैंक अकाउंट से ना कट के आपको बैंक की तरफ से 50 दिन का उधार मिलेगा और आप वो 50 डेज के बाद वो पैसा एक साथ पे कर सकते हैं। तो बेसिकली ये सबसे बड़ा बेनिफिट होता है। और बेसिकली अगर आप Credit Card के थ्रू ट्रांजैक्शंस करते हैं तो आपको यहाँ पर बहुत सारे रिवॉर्ड्स एंड डिस्काउंट्स देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं आरबीआई का न्यू अपडेट क्या है और आप किस तरीके से अपने क्रेडिट कार्ड्स को rupay network में या फिर किसी और भी नेटवर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं। रिजर्व बैंक के सर्कुलर पे जाने से पहले ये समझते हैं कि आपको कौन से वेरिएंट का कार्ड मिलेगा, ये कौन डिसाइड करता है। तो बेसिकली बैंक और Credit Card network ये दोनों मिलके आपस में डिसाइड करते हैं कि आपको कौन सा कार्ड देंगे। और यहाँ पर यूजर की कोई भी मनमानी अभी तक नहीं चलती थी, लेकिन जो 5 जुलाई 2023 को रिजर्व बैंक ऑफ India ने अपना सर्कुलर, ड्राफ्ट सर्कुलर जारी किया है यहाँ पे, और यहाँ पे बात रखी है कि अब यूजर के पास यहाँ पर ऑप्शन होगा कि वो किस वेरिएंट का Credit Card लेना चाहते हैं। सो आरबीआई ने अभी ऐसा ड्राफ्ट सर्कुलर जारी किया है जहां पर ये पॉसिबल हो सकता है कि आप अपना Credit Card network खुद से चूज करें, और अगर सारी चीजें सही रही तो ये लॉ 1 अक्टूबर 2023 से एप्लीकेबल होगा, जहां पर आप अपना खुद का Credit Card network चूज कर सकते हैं। और Credit Card network क्यों इंपॉर्टेंट है, इसकी इंपॉर्टेंस को आप बहुत अच्छे से समझते हैं, क्योंकि अगर आप Credit Card network चूज कर सकते हैं तो आप अपने लिए खुद से डिफरेंट डिफरेंट ऑफर्स को अवेल कर सकते हैं। rupay network India का खुद का नेटवर्क है और आरबीआई ये चाहता है कि India के मैक्सिमम लोग rupay network को यूज करें, और इसीलिए हमें rupay network के कार्ड्स पर बहुत सारे ऑफर्स एंड डिस्काउंट्स देखने को मिल जाते हैं। अब बात आती है एग्जिस्टिंग Credit Card होल्डर्स के लिए कि अगर मेरे पास मास्टर या वीजा कार्ड है और मैं उसको रुपे में कन्वर्ट कराना चाहता हूं तो क्या मैं उसको करा पाऊंगा? तो मोस्ट प्रोबेबली 1 अक्टूबर 2023 के बाद ये चीज भी पॉसिबल होगी, जहां पर आप अपने पुराने कार्ड्स को भी अपग्रेड करा पाएंगे नए रुपे वेरिएंट में या किसी और भी वेरिएंट में जिसमें आपका डिजायर है। सो, अगर हम इस ओवरऑल सर्कुलर की समरी देखें तो अब यहाँ पर Credit Card यूजर के पास चॉइस है कि वो किस नेटवर्क के साथ जाना चाहता है और वो अपना desired credit card network choose कर सकता है। तो आप मुझे बताइए आप किस बैंक का कौन से नेटवर्क का Credit Card लेना चाहेंगे, और अगर आप Credit Card यूज करते हैं तो हमारी ये वाली वीडियो जरूर देखिए जहां पर हमने बात की है आपको Credit Card से कौन सी छह गलतियां कभी नहीं करनी।